आपने क्या समझा है नक्सलवाद को, किस तरीके से, क्या वहां पर चुनौतियां आ रही हैं, क्यों वो अभी भी यहां पर पनप रहा है और उसको कैसे आप ऑपरेशन क्लीन स्वीप के जरिए खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, नक्सलवाद एक यहाँ की बड़ी समस्या है हमारे प्रदेश की, लेकिन आपको हम बताना चाहेंगे कि जब हम लोगों की पंद्रह साल सरकार थी तब भी नक्सलवाद के साथ तत्कालीन सरकार मजबूती के साथ लड़ाई लड़ी और जब अभी हम सात महीने से यहाँ पर सरकार में हैं तो हम लोगों की लड़ाई और मजबूत हुई है। और प्रारंभिक दौर में ही हमारे देश के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी यहाँ पर आए थे, बैठक लिए थे और उन्हें एक टारगेट दिया था कि तीन साल में यहाँ से नक्सलवाद को समाप्त करना है और उस अनुरूप हम लोग काम भी शुरू कर दिए हैं। डबल इंजन की सरकार का भी हम लोग को लाभ मिल रहा है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये सात महीने में ही डेढ़ सौ के करीब नक्सली मारे गए हैं। हम लोग सिर्फ आ, दोनों रास्ता नक्सलियों के सामने में रखे हैं। अगर आप गोलीबारी की बात करोगे तो सरकार गोलीबारी से उसका जवाब देगी, उसके लिए सरकार सक्षम है। लेकिन आप अगर मुख्य विकास की मुख्यधारा से जुड़ना चाहोगे, आत्मसमर्पण करोगे, तभी आपके साथ न्याय होगा। और आज डेढ़ सौ नक्सली मारे गए हैं और हजार से ज्यादा नक्सली गिरफ्तार और आत्मसमर्पण भी किए हैं और जो भी आत्मसमर्पण कर रहे हैं उनके साथ सरकार न्याय कर रही है। और हम लोग लगातार अध्ययन कर रहे हैं कि किन प्रदेशों में उनके साथ पुनर्वास की नीति हो या जो भी उनको लाभ पहुंचाने का हो, अच्छा से अच्छा क्या हो सकता है, उसका अध्ययन हम सब लोग कर रहे हैं। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे जो गृह मंत्री हैं इस प्रदेश के विजय शर्मा जी, आज इन्हीं बातों को लेकर आसाम गए हुए हैं। हम लोगों ने सुना है कि वहां की पुनर्वास नीति बहुत अच्छी है, तो उसके अध्ययन के लिए हमारे गृह मंत्री जी गए हुए हैं और जो भी नक्सली विकास की मुख्यधारा से जुड़ना चाहेंगे उनके साथ सरकार बहुत अच्छे से पेश आएगी और जितना उनका अच्छा से अच्छा कर सकते हैं वो हम लोग करेंगे और मजबूती के साथ आ, हमारी सरकार नक्सलवाद के साथ लड़ रही है। और मुझे ये संदेह नहीं है कि अब ये धीरे धीरे सिकुड़ते जा रहा है। ये सात महीने में हमने तेईस सुरक्षा कैंप खोला है और एक सुरक्षा कैंप खोलने का अर्थ है, जहां सुरक्षा कैंप खुले हैं उसके पांच किलोमीटर रेडियस में जितने भी गांव आते हैं उन गांव से नक्सलियों का पलायन हो जाता है। वहां पर पूरी तरह से सरकार की जो योजना है उसको पहुंचाने का काम हम लोग कर रहे हैं। और मैं आपके माध्यम से ये भी बताना चाहूंगा कि हम लोग एक नियद नेल्लानार योजना शुरू किए हैं। ये नियद नेल्लानार गोंडी भाषा में है, इसका हिंदी अनुवाद है आपका अच्छा गांव। तो ऐसे तेईस कैंप के अंतर्गत इक्यानबे गांव शामिल हैं और इन इक्यानबे गांव में पिछले सात महीने में सरकार के करीब सत्रह विभाग उसमें इन्वॉल्व हैं और करीब बावन या अंठावन व्यक्तिमूलक योजना और करीब अठारह सार्वजनिक योजना, इसको प्राथमिकता के साथ वहां पहुंचाने का काम हमारी सरकार कर रही है। वहां कोई जाते नहीं थे, वहां रास्ता नहीं था, तो रास्ता बनवाने का काम कर रहे हैं, सड़क बन रहा है, वहां बिजली पहुंचा रहे हैं, वहां राशन कार्ड नहीं होता था, राशन कार्ड बना रहे हैं, वहां पर मोबाइल वैन से वहां पर राशन भेज रहे हैं, अनाज भेज रहे हैं, उनका आधार कार्ड बनवा रहे हैं, वहां स्कूल खोल रहे हैं, अस्पताल खोल रहे हैं, वहां पर दूर संचार का मोबाइल टावर खड़ा कर रहे हैं। इस तरह से हमारी सरकार बिल्कुल प्राथमिकता के साथ ऐसे जो पांच जिले अभी बचे हैं, जिसमें सुकमा, बीजापुर, दंतेवाड़ा, नारायणपुर और कांकेर का कुछ हिस्सा है जो नियद नेल्लानार योजना के अंतर्गत आते हैं, ऐसे सभी गांवों में विकास को हमारी सरकार प्राथमिकता के साथ पहुंचा रही है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ के लोग विकास की मुख्य धारा से जुड़ना चाहते हैं, लेकिन पहले उन तक कोई पहुंचता नहीं था और हमारी सरकार उन तक पहुंच बना रही है और सारी सरकार की योजनाओं को वहां पहुंचा भी रही है। और मुझे पूरा विश्वास है ऐसे क्षेत्रों की जनता से उनका भरपूर हम लोग को साथ भी मिल रहा है और अब नक्सली को उखाड़ फेंकने में उनका भी आशीर्वाद हम लोग को मिलने वाला है।
बोली का जवाब बोली से, अभी आप बता रहे थे बोली का जवाब बोली से और गोली का जवाब गोली से। नियाद नेलनार आपने स्कीम भी यहाँ पर लॉन्च करी आपने, ये इसलिए कि आपके पास बहुत ज्यादा वन संपदा है, यहाँ पर चालीस से बयालीस परसेंट आपके पास वन संपदा छत्तीसगढ़ के ऊपर है। तो इस वन संपदा के कारण कई दफा उसको देख के ही बनता है कि कितनी बड़ी चुनौती छत्तीसगढ़ के सामने खड़ी है कि आप पहुंचे तो कैसे पहुंचे। जो आप अभी बात कर रहे थे कि वहां पर कैंप लगाए गए, ये तेईस आपने कैंप लगाए, जब पांच किलोमीटर तक सरकारी सुविधाएं पहुंचाने का एक जरिया बन गया वहां पर कि सरकारी सुविधा तो हम पहुंचा सकें किसी तरीके से। लेकिन जब आप नक्सलवाद को देखते हैं, जब कोई हथियार उठाता है एक बार, चाहे वो लाइट मशीन गन हो, चाहे वो दोनाली बंदूक हो, तो उससे एक ताकत महसूस होती है। जब वो ताकत महसूस होती है, आपको लगता है कि इससे तो काम भी हो सकता है, इससे अगर काम हो सकता है तो इससे पैसे भी कमाए जा सकते हैं, इससे पैसे कमाए जा सकते हैं तो इससे क्राइम भी हो सकता है, क्राइम हो सकता है तो क्योंकि ऑर्गेनाइज्ड है तो ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम बन सकता है। तो क्या आप ये समझते हैं कि जो नक्सलवाद छत्तीसगढ़ में पिछले लगभग चार दशक से है, वो अब अपनी आइडियोलॉजी, सोच को छोड़ के ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की तरफ बढ़ गया है, या अभी भी सोच है उसमें, या ये दोनों चीजें एक साथ हो रही हैं अब?
नहीं, अब तो पहले कभी होता रहा होगा, एक उनका आइडियोलॉजी रहा होगा, आइडियोलॉजी रहा होगा, लेकिन आज वो लोग भी भटक गए हैं और इसको कहीं ना कहीं आ, लेवी वसूलने का एक माध्यम बना लिए हैं।
तो आप इसको ऑर्गेनाइज्ड क्राइम समझते हैं कि ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम बन चुका है?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। और इसका लाभ हम लोग को मिल रहा है। जनता इनसे दूर जा रही है क्योंकि वास्तविकता आज जनता पहचान चुकी है कि ये लोग जनता के हितैषी नहीं है, नक्सलवाद के आड़ में मजा मौज ऐश करने का एक माध्यम बना रखे हैं, जनता समझ चुकी है।
आपसे आखिरी दो तीन सवाल मैं पूछूंगा कि एक बार आपने एक जगह पर कहा था कि अगर आप आदिवासी नाम को देखें तो उसमें हर जगह पर राम बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है, और इस वक्त उसको लेकर भी आपकी तरफ से काम भी चल रहा है, यहाँ पर राम पथ का भी निर्माण हो रहा है, वहां पर अभी क्या कार्य चल रहा है और, और क्या-क्या हो सकता है वहां पर, अगर हम उसको देखें कि उसमें क्या कुछ हो चुका है और आगे क्या होगा।
देखिए, एक तो हम लोग सौभाग्यशाली हैं छत्तीसगढ़ वासी कि माता कौशल्या की नगरी है, भगवान राम का ये ननिहाल है और चौदह वर्षों के अपने वनवास काल का अधिकांश समय भगवान राम ने छत्तीसगढ़ के अंदर में बिताया है और यहाँ अनेकों उनसे जुड़े हुए उनके पद चिन्ह हैं। यहाँ शिवरी नारायण में शिवरी धाम है, जहाँ पर माता सबरी के वो जूठे बेर खाए थे। और हम लोग यहाँ पर रामलला दर्शन योजना की भी शुरुआत किए हैं और हर सप्ताह यहाँ से एक ट्रेन राम भक्तों का अयोध्या जा रहा है, बसेस भी जा रही हैं। सरगुजा जैसे क्षेत्र में जहाँ पर अयोध्या से दूरी कम है, वहाँ से बसों के माध्यम से भी राम भक्तों को हम लोग सरकारी खर्चे पर भगवान राम का दर्शन करा रहे हैं। और एक जो यहाँ पर पांच शक्तिपीठ हैं, वो पांचों शक्तिपीठ को अ, शक्तिपीठ सर्किट बनाने का काम यहाँ पर करने वाले हैं। उसमें आपके डोंगरगढ़ है, कुदरगढ़ है, दंतेवाड़ा है, आपका चंद्रपुर है और कुदरगढ़ है। तो ये पांचों जो शक्तिपीठ है इनको जोड़ने का काम करने वाले हैं और जो राम वन गमन पथ है उसका भी विकास करने वाले हैं। तो इस तरह से हम लोग कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि ये छत्तीसगढ़ भगवान राम का ननिहाल है।
विष्णुदेव जी, आपसे कई सारे सवाल पूछने थे। आपसे ये भी पूछना था कि आप जन औषधियों में और जो, क्योंकि आप आदिवासी समुदाय से जुड़े हुए हैं, कई औषधियों में आपका बड़ा आपकी रुचि रही है कि वहां पर किस तरीके की औषधियां भी वहां पर उपलब्ध हैं, उसके बारे में फिर कभी हम आपसे बात करेंगे। लेकिन क्योंकि समय अब खत्म हो रहा है हमारा, तो एक बार जाते जाते आपसे ये जरूर पूछना चाहेंगे कि जो दो हज़ार सैंतालीस का जो आपका एक विजन है छत्तीसगढ़ के लिए, और उस विजन को जब आप देखते हैं आगे, तो आप उस विजन के नजरिए से हमें क्या दिखा सकते हैं कि हम आने वाला क्या छत्तीसगढ़ देखेंगे?
देखिए, हम लोगों का सौभाग्य है कि श्री नरेंद्र मोदी जी इस देश के प्रधानमंत्री हैं, जो 140 करोड़ भारतवासियों को अपना परिवार मानते हैं और रात दिन उनके लिए वो जीते हैं। और पिछले 10 वर्षों में।